हमारी चैनल GYAN VISHESH को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाइए।
नमस्कार दोस्तों, मैं ईश्वर सोलंकी और आप देख रहे हैं GYAN VISHESH।
दोस्तों, आज हम महत्वपूर्ण औषधि पर्ण बीज के फायदे के बारे में बात करेंगे। इस औषधि का कुछ दिनों तक लगातार सेवन करें तो पथरी कटकर बाहर निकल जाती है। इसके अलावा भी ये कई प्रकार की बीमारियों को नष्ट करती है। इस औषधि का संस्कृत नाम है पर्ण बीज। हिंदी में पत्थरचूर और पत्थरचट्टा से पहचानते हैं। कन्नड़ में गंदु कलिंगा और तेलुगु में सिमंज मुदु से पहचानते हैं। कोई इसे पाषाण भेद से जानते हैं। एयर प्लांट इसका अंग्रेजी नाम है और वैज्ञानिक नाम है Bryophyllum pinnatum. दोस्तों, ये पर्ण बीज का पौधा लगभग सारे भारतवर्ष में उत्पन्न होता है। इसे उद्यानों में लगाया जाता है। इसकी कई प्रकार की प्रजातियां पाई जाती है। यह पौधा लगभग एक से चार फीट तक ऊंचा होता है। यह बहुवर्षायु होता है। इसकी विशिष्टता यह है कि इसके पत्ते को जमीन में लगा दिया जाए तो इसी में से ये उत्पन्न होता है। इसी कारण की वजह से इसे पर्ण बीज कहा जाता है। इसके पत्रों का आकार लंबगोल और कंगुरीदार होता है। यह मांसल और रसभरित होते हैं। इस पौधे के बीच में से एक लंबी डंडी निकलती है और शीतकाल में इस पर नारंगी रंग के फूल लगते हैं। यह फूल गुच्छों में होते हैं और बीज अनेक छोटे-छोटे तथा चिकने होते हैं। Ayurveda के अनुसार यह पौधा पथरी को भेदने वाला, बस्ती शोधक, त्रिदोष का नाश करने वाला और बवासीर को मिटाता है। यह गुल्म, मूत्रकुच और व्रण को भी दूर करता है। इसके पत्रों का ज्यादातर उपयोग पथरी, मूत्रकुच, रक्तस्राव और अतिसार में किया जाता है। इसके अलावा यह रक्तपित्त और रक्तप्रदर में भी फायदेमंद है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि पर्ण बीज का उपयोग हमारी सेहत के लिए किस प्रकार से किया जाता है। सबसे पहले जानते हैं कि पथरी में इसका प्रयोग किस प्रकार से करें। इसके पत्रों का 40 से 50 मिली की मात्रा में क्वाथ बनाकर दिन में दो बार पिलाएं। इसके अलावा इस क्वाथ में 500 मिलीग्राम की मात्रा में शिलाजीत और 2 ग्राम शहद मिलाकर भी इसका सेवन कर सकते हैं। ये प्रयोग लगातार एक सप्ताह तक करने मात्र से ही पित्त की पथरी मूत्र मार्ग से बाहर निकल जाती है। इसके अलावा इसके 2 से 3 ताजे पत्र सुबह खाली पेट रोजाना खाने से भी पथरी निकल जाती है। ये पौधा पथरी में बहुत प्रचलित हुआ है। दोस्तों, ये औषधि पथरी के अलावा भी कई रोगों में बहुत लाभकारी है। 3 से 6 मिली की मात्रा में इसके पत्रों का ताजा रस, जीरा और दुगने प्रमाण में घी मिलाकर दिन में 3 बार सेवन करने से दस्त के साथ खून आना बंद हो जाता है। इसके पत्रों का क्वाथ बनाकर सेवन करने से अतिसार और प्रवाहिका मिटती है। इसके पत्रों का रस निकालकर 5 मिली की मात्रा में सुबह शाम पीने से प्रमेह, तृष्णा, अधमान, उदरशूल और श्वास रोगों में बहुत फायदा होता है। यह अपस्मार में भी लाभकारी है।
इसके पत्रों के साथ अतिबाला के पत्थर मिलाकर पीसकर तेल में पकाकर क्षत स्थान पर लगाने से शीघ्र ही घाव भर जाते हैं। इसके पत्र को गर्म करके कल्क बनाकर मसलकर घाव पर लगाने से भी घाव भर जाता है। अगर किसी कारणवश पैर में मोच आ गई हो तो पाषाण भेद के पत्रों का रस लगाकर अथवा इसके पत्रों के कल को लगाने से मोच में फायदा होता है। इसके पत्रों को गर्म करके पीसकर जोड़ों पर लगाने से जोड़ों का दर्द खत्म होता है। इसके पत्रों को पीसकर दाद और खुजली पर लगाने से ये मिट जाते हैं। दोस्तों, इसका सेवन प्रसूता और गर्भवती महिलाओं को तथा छोटे बच्चों को नहीं कराना चाहिए। तो दोस्तों, हम आशा करते हैं कि आज की ये जानकारी आपके जीवन में लाभकारी सिद्ध हो। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अभी सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे ये वीडियो उन लोगों तक पहुंच सके जिनको इसकी ज़रूरत है। धन्यवाद।